यकीनन आप सबने अब तक आडवाणी और वाजपेयी की दोस्ती के किस्से तो सुने होंगे, नहीं सुने हैं? अरे भारतीय राजनीति की इससे दिलचस्प दोस्ती की कहानी कहीं मिलती नहीं है और आपने ये किस्से ही नहीं सुने हैं। नहीं सुने तो समझिए राजनीति पढ़ी नहीं ना समझी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इससे इंटरेस्टिंग आडवाणी और वाजपेयी की दोस्ती बताता वीडियो आपको मिलेगा नहीं। लिंक पे क्लिक करिए और दोस्ती की कहानी देखिए। लेकिन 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 दोस्ती की कहानी बाद में देखिएगा जनाब, पहले दोस्ती की शुरुआत तो समझिए, वरना बिल्कुल ऐसा लगेगा कि पूरी रामायण पढ़ ली और यही नहीं जाने कि राम और हनुमान मिले कैसे। तो सियासत के राम और हनुमान कैसे मिले ये आपको एक मिनट के भीतर समझाने वाला है ये वीडियो। वीडियो में बने रहिए जिससे इतनी इंटरेस्टिंग जानकारी समझ सकते हैं आप। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। ये साल था उन्नीस सौ बावन का, जब भारतीय जनसंघ के संस्थापक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी अपने एक सहयोगी, जो यूपी का रहने वाला एक 26-27 साल का लड़का था, गोरा था, काले कलर की टोपी लगाए रहता था, लेखनी में गजब का जलवा था, वक्ता ऐसा कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी खुद टकटकी लगाए सुनते रहते थे, क्योंकि मुखर्जी साहब तो अंग्रेजी के वक्ता थे, हिंदी की कमान तो Atal Bihari Vajpayee के पास थी, जो श्यामा प्रसाद मुखर्जी के सहयोगी के तौर पे उन दिनों पूरे भारत भ्रमण पर निकले थे। श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी नेहरू की कश्मीर पॉलिसी पर पूरे देश में एक नेहरू विरोधी भावना को जागृत करने के लिए लगातार दौरे पर दौरे कर रहे थे और इसी दौरों के बीच में एक दौरा बंबई का था। बंबई जाने के लिए ट्रेन पकड़ी थी और ट्रेन कोटा स्टेशन पहुंची थी। कोटा वो जगह थी जहां तत्कालीन राजस्थान के संघ के प्रचारक लाल कृष्ण आडवाणी उन दिनों प्रवास पे थे। लाल कृष्ण आडवाणी की उम्र उन दिनों 25-26 ही रही होगी, वाजपेयी से दो साल छोटे थे आडवाणी। आडवाणी ने सोचा ऐसे तो अच्छा ही नहीं लगेगा कि जनसंघ के संस्थापक कोटा से निकल जाएं और मैं यहीं रहूं, अरे नहीं नहीं। तो आडवाणी जी चाय नाश्ते का पूरा प्रबंध करते हुए स्वागत की पूरी तैयारी के साथ रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म पे मुखर्जी जी की गाड़ी का इंतजार करने लगे। गाड़ी आई, मुखर्जी जी उतरे और साथ में उतरा उनका वो एक सहयोगी। मुखर्जी जी के पांव छुए आडवाणी ने और फिर मुखर्जी जी ने आडवाणी को आशीर्वाद देते हुए मिलवाया अपने सहयोगी से, जो मुखर्जी जी का एक सूटकेस पकड़े खड़ा हुआ था। मुखर्जी जी ने कहा, इनसे मिलिए, उत्तर प्रदेश से आते हैं, लेखनी में गजब का जादू है और बोलते तो इतना बढ़िया है कि इनसे अगर सीख लेंगे तो आपके बहुत काम आने वाला है। आडवाणी वाजपेयी को गले लगाते हैं, क्योंकि ये जनसंघ का रिवाज था, हाथ मिलाना विदेशी संस्कृति का प्रतीक समझा जाता था। तो कोटा के रेलवे स्टेशन से शुरू हुई थी ये मुलाकात और कहां तक पहुंची यानी एक लाइन में कह दूं तो भारत के राजनीतिक सत्ता के दो सबसे बड़े केंद्र रायसीना की पहाड़ी पर स्थित टॉप फ्लोर के दो ऑफिसेस तक ये दोस्ती की कहानी राजनीति के पांच दशक का सफर तय करके कैसे पहुंची, अभूतपूर्व है। जानना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बार-बार कह रहा हूं, जरूर देखिएगा, क्योंकि अगर नहीं देखेंगे तो राजनीति का एक सबसे बड़ा फलसफा आपकी नजरों से बच के निकल जाएगा।